नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आपने सुना होगा तीन साल के गैप के बाद Amarnath Yatra फिर से शुरू होने वाला है। आज इस वीडियो में अमरनाथ टेम्पल के बारे में, Amarnath Yatra के बारे में और क्या-क्या सिक्योरिटी कंसर्न है इस यात्रा के दौरान वो हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे। शुरुआत करते हैं दोस्तों, सबसे पहले अमरनाथ टेम्पल के बारे में बेसिक डिटेल्स। अमरनाथ टेम्पल एक हिंदू मंदिर है जो जम्मू एंड कश्मीर इंडिया में लोकेटेड है। अमरनाथ गुफा जो है 3888 मीटर अल्टीट्यूड पर स्थित है, अबाउट 141 किलोमीटर फ्रॉम श्रीनगर, जो जम्मू एंड कश्मीर का समर कैपिटल है। आपको पहलगाम टाउन से होते हुए जाना है। अमरनाथ मंदिर हिंदू धर्म का एक महत्वपूर्ण हिस्से को रिप्रेजेंट करता है। वैसे अमरनाथ गुफा लिदर वैली में लोकेटेड है दोस्तों, इसी के पास में लिदर नदी भी है और ये ग्लेशियर से घिरा हुआ है। देखिए हिमालयास में 4000 मीटर ऑल्टीट्यूड में है जगह, मतलब 12,756 फीट, तो ऑब्वियस सी बात है उधर ग्लेशियर्स तो होगा ही। पर समर सीजन में एक शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम होता है दोस्तों जब इतने ग्लेशियर्स नहीं रहता, उस टाइम ये पिलग्रिम्स के लिए ओपन हो जाता है। अगर आप पिलग्रिम्स का डाटा देखोगे 1989 में 12,000 से लेके 30,000 तक पिलग्रिम्स पहुंचे थे। 2011 में 6.3 लाख पिलग्रिम्स पहुंचे थे। 2018 में 2.85 लाख। वैसे एनुअल पिलग्रिमेज का जो टाइम है वो 20 से लेके 60 डेज तक वेरी करता है। वैसे साउथ एशिया में हिंदू देवता सती के शरीर के गिरे हुए अंग के स्थान का स्मरण करने वाला इक्यावन मंदिर है, जिन्हें इक्यावन शक्तिपीठ बोलते हैं। उनमें से एक है महामाया शक्तिपीठ का निवास अमरनाथ गुफा। अब दोस्तों the origin myth of Amarnath. Amarnath Yatra के पीछे एक मिथ है, वो क्या है पता करते हैं। हिमालय की ऊंचाई पर स्थित भगवान शिव की गुफा की Amarnath Yatra को देश के सबसे प्रतिष्ठित तीर्थों में से एक माना जाता है। ये बात आपको पता है। हर साल सैकड़ों हजारों तीर्थयात्री तीर्थ यात्रा करते हैं। एक पौराणिक कथा के आधार पर जब भगवान शिव ने पार्वती को अपनी अमरता या फिर अमर कथा का रहस्य बताने का फैसला किया तो उन्होंने दक्षिण कश्मीर में हिमालय के अंदर स्थित अमरनाथ गुफा को चुना। मिथा के अनुसार गुफा की खोज 1850 में बूटा मालिक नाम के एक मुस्लिम चरवाहे ने की थी। चरवाहे मतलब शेपर्ड। मालिक अपने जानवरों के झुंड के साथ पहाड़ों में थे जब एक सूफी संत ने उन्हें कोयले का एक थैला दिया। घर लौटने के बाद मालिक ने बैग खोला तो उसमें से सोना मिला। चरवाहा संत को धन्यवाद देने के लिए पहाड़ों की ओर दौड़ा, लेकिन कोई नहीं मिला उधर। इसके बजाय उन्होंने गुफा और उसके प्रसिद्ध बर्फ लिंगम को पाया। अब बर्फ लिंगम के बारे में आपने सुना ही होगा, फोटो आप देख सकते हो। ऐसा माने जाते हैं ये भगवान शिव को रिप्रेजेंट करता है। ये बेसिकली गुफा की छत में एक फांग से पानी के प्रवाह से बनता है।
जैसे ही पानी टपकता है ये जमकर एक लंबा चिकना बर्फ का ठंडल बनाता है। ये हर साल मई में अपना पूर्ण आकार लेता है, जिसके बाद ये पिघलना शुरू हो जाता है और अगस्त तक ये केवल कुछ फीट की ऊंचाई पर होता है। अब दोस्तों Amarnath Yatra का रूट समझते हैं। दोस्तों देखिए, जैसे मैंने आपको बोला था अमरनाथ केव 3888 मीटर्स एबो सी लेवल लोकेटेड है। आपको या तो पैदल जाना पड़ेगा या फिर पोनी के ऊपर बैठ के जाना पड़ेगा। पोनी आप इधर देख सकते हो, छोटे-छोटे जो घोड़े रहते हैं। वैसे दो रूट है दोस्तों, एक बलताल से, दूसरा पहलगाम से। अभी जो बलताल से रूट आपको इधर दिख रहा है ये केवल 16 किलोमीटर का रूट है, पर ये रूट का प्रॉब्लम ये है दोस्तों, स्टीप है, सीधी चढ़ाई है, तो जो यंग है, हेल्थी है, वही ये रूट को फॉलो कर सकते हैं। तो ये रूट अगर आप फॉलो करोगे एक से दो दिन में आप पहुंच सकते हो। दूसरा रूट है पहलगाम से। पहलगाम से अमरनाथ गुफा तक 47 किलोमीटर का डिस्टेंस है दोस्तों। ये रूट अगर आप फॉलो करोगे चार से पांच दिन तो लगेगा। पहलगाम से आप पहुंचोगे चंदनवारी, फिर पिसू टॉप, नागाकोटी, शेषनाग, पबीबाल, पंचतरणी एंड संगम। एंड और एक बात यह है दोस्तों, हेलीकॉप्टर सर्विसेज भी अवेलेबल। अब दोस्तों सिक्योरिटी कंसर्न्स की बात करते हैं। Amarnath Yatra में सिक्योरिटी कंसर्न्स तो है दोस्तों। 2017 में आठ हिंदू पिलग्रिम्स का डेथ हुआ था टेररिस्ट अटैक की वजह से। वो गुजरात से आए थे Amarnath Yatra के लिए। तो इसलिए जम्मू एंड कश्मीर पुलिस हमेशा सिक्योरिटी प्रिपरेशंस करते हैं Amarnath Yatra से पहले। इस बार तीन से चार गुना अधिक स्ट्रेंथ डिप्लॉय किया है उधर, और ड्रोन सर्वेलेंस हो रहा है, रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन टैग्स दिया जा रहा है सारे पिलग्रिम्स को। ऊपर से इस साल इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स के हिसाब से टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से थ्रेट्स भी आया हुआ है। वैसे 2019 में गवर्नमेंट को Amarnath Yatra बीच रास्ता में कैंसिल करना पड़ा, क्योंकि आपको पता है 2019 में क्या हुआ था, आर्टिकल 370 का अब्रोगेशन हुआ था। तो तभी मिलिटेंट्स की तरफ से थ्रेट्स आए थे, तो गवर्नमेंट को बीच रास्ता में ही इस पिलग्रिमेज को कैंसिल करना पड़ा था। फाइनली दोस्तों, Amarnath Yatra के ऊपर कब कब सिक्योरिटी थ्रेट्स आया है इससे पहले वो चेक कर लेते हैं। सबसे पहला सिक्योरिटी थ्रेट आया था 1993 में। 1993 में क्या हुआ था आप सबको पता होगा, डिमोलिशन ऑफ बाबरी मस्जिद हुआ था। तब पाकिस्तान बेस्ड हरकत उल अंसर करके एक ऑर्गेनाइजेशन Amarnath Yatra के ऊपर बैन अनाउंस किया। तो ये सबसे पहला सिक्योरिटी थ्रेट था। वैसे कुछ हुआ नहीं। इसके बाद डायरेक्ट अटैक ऑन पिलग्रिम्स हुआ दोस्तों 2000 में। 25 पीपल इंक्लूडिंग 17 पिलग्रिम्स का डेथ हुआ था। बेसिकली पहलगाम बेस कैंप में मिलिटेंट अटैक हुआ था। 2000 के बाद भी अगले दो साल में छोटे-मोटे अटैक्स तो होता ही रहता था, जिसमें कई सारे पिलग्रिम्स का डेथ हुआ है। फिर 2002 के बाद कुछ मेजर इंसिडेंट्स नहीं हुआ था। पर जैसे मैंने आपको पहले बोला, उसके 15 साल बाद 2017 में फिर से एक टेरर अटैक हुआ था, जिसमें कई सारे पिलग्रिम्स का डेथ भी हुआ था। इस अटैक के कुछ दिनों बाद गवर्नमेंट ने लोकसभा में एक स्टेटमेंट दिया कि 1990 से अभी तक Amarnath Yatra के ऊपर 36 टाइम्स टेरर अटैक्स हुआ है, जिसमें 53 पिलग्रिम्स का डेथ हुआ है एंड 167 इंजर्ड हुआ है। ये टेरर अटैक्स के अलावा भी कई सारे इश्यूज हुआ है दोस्तों अमरनाथ टेम्पल से रिलेटेड, जैसे कि अमरनाथ श्राइन बोर्ड है, टेम्पल का एक मैनेजमेंट बोर्ड है, इन्होंने गवर्नमेंट को ये रिक्वेस्ट किया था लैंड ट्रांसफर करने के लिए, basically land Amarnath shrine board के नाम पर करने के लिए। गवर्नमेंट ने किया नहीं तो मासिव प्रोटेस्ट हुआ था 2008 में। पर ये जो प्रोटेस्ट है ये अमरनाथ पिलग्रिमेज को तो अफेक्ट नहीं किया था, प्रोटेस्ट एक साइड में चलता रहा, Amarnath Yatra भी होता रहा। तो दोस्तों that's the end of. I hope आपको अमरनाथ टेम्पल, अमरनाथ गुफा, Amarnath Yatra के बारे में ठीक से समझ में आया हो और जो सिक्योरिटी कंसर्न है Amarnath Yatra से रिलेटेड वो भी। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.